गाइस 21 फरवरी से 28 फरवरी तक KVS PRT का एग्जामिनेशन हुए हैं and no doubt KVS PRT का जो एग्जामिनेशन है वो आपका सबसे ज़्यादा एस्पिरेंट्स इसी में है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा आंसर की जो जनरेट होगा वो इसी के अंदर जनरेट होगा, क्लियर। अब अगर हम पैटर्न देखें टीजीटी और जो वाइस प्रिंसिपल पोस्ट के लिए जो एग्जामिनेशन हुआ था तो 7 फरवरी से आपके एग्जामिनेशन शुरू हुए थे और 20 फरवरी तक उन्होंने आंसर की रिलीज कर दिया था। लगभग उन्होंने एक दो हफ्तों का समय लिया। टीजीटी का भी आंसर की आ चुका है आपका, TGT social science, TGT English, TGT science, सबका आंसर की आ चुका है। उसमें भी तेरह दिन, बारह तेरह दिन का समय उन्होंने लिया। और अगर 21 फरवरी से हम देखें तो ये समय जो 12-13 दिन का जाएगा ये आपका लगभग 5 मार्च के आसपास जाएगा। परंतु यहाँ पर अगर KVS PRT पोस्ट का सारा आंसर की रिलीज करना चाहेगा तो 28 फरवरी तक अभी एग्जामिनेशन हो रहे हैं, ठीक है। 28 फरवरी से 13 दिन का समय अलग डेट है, तो अगर दो चरणों में वो देता है तो पहला आंसर की आपको देखने को मिलेगा 5 मार्च को, होली से ठीक पहले, और दूसरा आंसर की आपको देखने को मिलेगा 13 मार्च में। इसमें पहले और दूसरे से क्या मतलब है कि दो चरणों में आंसर की रिलीज कर सकता है KVS कि ट्वेंटी फर्स्ट से लेकर ट्वेंटी फोर्थ फेब तक जो एग्जामिनेशन हुआ है, ट्वेंटी फोर्थ को एक गैप था और ट्वेंटी फिफ्थ से लेकर ट्वेंटी एथ तक जो एग्जामिनेशन हुआ है, तो दो चरणों में आंसर की देखने को मिल सकते हैं। तो पहला आंसर की आपको 5 मार्च को देखने को मिलेगा और दूसरा आंसर की आपको 13 मार्च में देखने को मिलेगा। और जो रिजल्ट है, रिजल्ट आपका अभी नहीं आएगा। रिजल्ट KVS का भी पूरा प्रणाली हुआ नहीं है ना, अभी आपका डेमो टीचिंग, इंटरव्यू सब बाकी है, ठीक है। तो यहां पर एक लिस्ट जनरेट होगा, candidates called for the interview, ठीक है। वो लिस्ट पूरा जनरेट होगा, वो पूरा मेरिट बन के आएगा कि कितने कैंडिडेट्स को यहां पर बुलाया गया है इंटरव्यू के लिए। उस इंटरव्यू की प्रक्रिया के लिए पूरा शेड्यूल बनता है जिसमें समय लगता है, ठीक है। तो अभी उस प्रक्रिया में समय है, लेकिन हाँ आंसर की आप जरूर देखने को देख, देखने को मिलेगा आपको 5 मार्च और 13 मार्च। बहरहाल एक चीज़ और बता दूं, जो इंटरव्यू का पैनल है, इंटरव्यू का पैनल डिसाइड करने में भी काफ़ी समय लगता है, इंटरव्यू का वेन्यू एलोकेट करने में भी काफ़ी समय लगता है। तो आप तब तक अपना इंटरव्यू के स्किल्स पर काम कर सकते हैं, आप तब तक अपने डेमो टीचिंग को इम्प्रूव कर सकते हैं। Teaching Wallah मंच लगातार डेमो टीचिंग और इंटरव्यू पर कुछ सेशंस लेके आ रहा है, जिसके तहत आप अपने इंटरव्यू के अंदर क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है, ठीक है, किन चीज़ों का ध्यान रखना है। उसके साथ साथ डेमो टीचिंग भी एक दिन में डेवलप होने वाली चीज़ नहीं है कि एक दिन पहले देखकर चले जाएंगे कोई वीडियो और आप डेमो टीचिंग कर लोगे अच्छे से। नहीं साथियों, ये पूरे लाइफ लॉन्ग प्रोसेस है। पर्सनैलिटी, व्यक्तित्व एक दिन में नहीं बनता है, परंतु अगर आप थोड़ा अर्ली स्टार्ट कर दें, थोड़ा पहले से कुछ चीज़ों को ध्यान रखें, तो अपने अंदर इंप्रूवमेंट जरूर कर सकते हैं। मैं सौरभ शर्मा, Teaching Wallah मंच से, जय हिंद, जय भारत।